क्या होता है ये Genetic ilaaja और Genetic ilaaja से सही में कोई फायदा भी होता है? बहुत लोगों को डाउट होता है और बहुत लोगों को ऐसा लगता है कि सही में क्या Genetic ilaaja आ चुका है? आज इस वीडियो में आपको सारी जानकारी मिलेगी, साथ में पता चलेगा कि Genetic ilaaja cancer में कैसे काम करता है, then autism, ADHD ऐसे में क्या काम करता है, और दूसरा जो ऑर्गन्स अगर कभी नहीं डेवलप है और क्या वो डेवलप कर सकता है? Genetic ilaaja है भाई, तो हमें तो उम्मीद रहेगी अगर जीन्स को स्टिमुलेट कर दे तो कोई भी चीज़ असंभव नहीं है। तो क्या ये सही में organ develop कर सकता है? तो आप जानेंगे कि Asambhav bimariya, genetic bimariya और साथ ही साथ जो सबसे कॉमन है Chronic Bimariya, यानी कि आपकी बीमारी भी इन तीन सेगमेंट में तो आ ही चुकी है। तो इन सारी बीमारियों में Genetic ilaaja की क्या ज़रूरत है, सही में ये काम करेगा या नहीं करेगा, और दूसरा इसके फ़ायदे क्या है, रिजल्ट क्या मिलेंगे। तो इस वीडियो को आखिर तक ज़रूर देखिएगा और सबसे ज़रूरी बात इसका याद रखिएगा, इसको शेयर ज़्यादा से ज़्यादा कीजिएगा, because आज Genetic ilaaja की पूरी दुनिया तलाश कर रही है और आज आपको पता चल जाए कि उसी का एक वर्जन इंडिया में है, हमारे देश में है, तो बहुत सारे लोगों को फ़ायदा हो सकता है, लाखों करोड़ों लोगों को सिर्फ आपकी वजह से फ़ायदा हो सकता है। तो ये वीडियो पहले ध्यान से देखिएगा, आखिर तक देखना ज़रूरी है, साथ ही साथ इसे ज़्यादा से ज़्यादा ग्रुप्स में शेयर ज़रूर कीजिएगा। सबसे पहले ये जानना ज़रूरी है कि क्या Genetic ilaaja सही में ज़रूरी है और क्या ज़रूरत है इसकी। चलिए देखते हैं। एक्सपर्ट्स से अगर आप पूछते हैं या फिर गूगल सर्च करते हैं तो सभी ये मानेंगे कि अगर हम जीन्स को एडिट कर सके या जीन्स में बदलाव कर सके तो हम दुनिया की किसी भी बीमारी को ठीक कर सकते हैं। तो आप ये गूगल में लिखा हुआ मिल जाएगा आपको, आप चैट जीपीटी से पूछ लीजिए, आपका फेवरेट दोस्त वो भी बता देगा आपको। तो सभी लोग ढूंढ रहे हैं कि अगर हम जीन्स को एडिट कर पाए तो बीमारी का इलाज संभव है, चाहे वो डायबिटीज हो, चाहे वो cancer हो, चाहे जेनेटिक बीमारी हो, बस जीन्स को एडिट करने की देरी है। सब जगह रिसर्च चल रहा है। अब देखिए जीन्स का एडिटिंग, सब लोग इंतजार कर रहे हैं कि Gene Editing हो जाएगी, बीमारी ठीक हो जाएगी, जैसे कि जादू की छड़ी मिल जाएगी Gene Editing हो जाए तो। लेकिन Gene Editing के प्रॉब्लम्स है। कैसे प्रॉब्लम्स है? देखिए Gene Editing आप करेंगे, डायबिटीज का एक जीन ढूंढ लेंगे और उसका एडिट कर देंगे, आपको पता ही नहीं कि ट्रिलियंस ऑफ जीन्स में कहीं ना कहीं और भी जीन छुपे हुए होंगे। इंसान आज साइंस कितने जीन्स का पता कर पाया? 500 जीन्स, 800 जीन्स। हमारे शरीर में तो हजारों जीन्स है, लाखों करोड़ों खरबों जीन्स है। अब ये खरबों जीन्स के बहुत बड़े जंगल में एग्जैक्ट सारे के सारे जीन्स ढूंढना असंभव है और इसलिए Gene Editing जैसा चाहिए वैसा काम नहीं कर पा रहा है। सेम बात है cancer की, फिर सेम चीज है autism, ADHD, down syndrome, जितने भी बीमारियां हैं ये जेनेटिक बीमारियां लेबल की जा रही है। खास करके क्रॉनिक डिसीज, आप देखिए आजकल सारी क्रॉनिक डिसीज भी जेनेटिक बीमारियां लेबल की जा रही है। जैसे कि अगर दस लोग हैं और सभी के सभी दस लोगों को स्ट्रेस आता है, टेंशन आता है, तो सभी के सभी दस लोगों को डायबिटीज नहीं होता। अब स्ट्रेस से डायबिटीज हो सकता है, लेकिन तब होगा जब आपको डायबिटीज की टेंडेंसी है। और टेंडेंसी कहाँ होती है? आपके अंदर के सिस्टम में, यानी कि जीन्स में, उस प्रोग्रामिंग में सेट होती है। फिर आप बोलेंगे सर स्ट्रेस से किसी को ब्लड प्रेशर बढ़ता है, एग्रीड। किसी का डायबिटीज होता है, किसी को हार्ट अटैक आता है, कोई शायद डिप्रेशन में चला जाए, कोई शायद आत्महत्या कर ले। मतलब एक ही फैक्टर है, उसके अलग अलग स्वरूप और प्रारूप है। ऐसा क्यों? क्योंकि आपके शरीर में जेनेटिक टेंडेंसी जिस बीमारी की परमिशन देगी बस वही बीमारी होगी। सो जेनेटिक्स तो हर बीमारी में है, चाहे आप जानो या ना जानो, चाहे आप मानो या ना मानो। अब जब हर बीमारी में जेनेटिक्स आ चुका है, अगर बीमारियां जेनेटिक है तो फिर इलाज तो जेनेटिक होना चाहिए। अब आप कहेंगे सर अभी आपने कहा कि अमेरिका में या ऑल ओवर वर्ल्ड जो जीन एडिटिंग का इलाज शुरू है, कोशिश की जा रही है, वो तो अभी तक एक्सपेरिमेंटल स्टेज में वो सफल हुआ नहीं है, तो फिर आशा की किरण ही नहीं बची है, इलाज तो है ही नहीं। ऐसा नहीं है, देखिए इलाज है। अब मैं आपको दूसरा स्वरूप बता रहा हूँ, जेनेटिक्स। जेनेटिक्स एक ऐसा माध्यम है जो कोड के फॉर्म में आपकी सारी इंफॉर्मेशन को स्टोर करता है। कुछ लोग उसे जीन मानेंगे, कुछ लोग डीएनए मानेंगे, जबकि दोनों एक दूसरे के साथ ही मिले हुए हैं। जीन्स ये डीएनए का हिस्सा है। तो अब जेनेटिक ये टेंडेंसी हर बीमारी में होती है, लेकिन इलाज किसी भी बीमारी में नहीं होता है। ये सबसे बड़ा प्रॉब्लम है। अब मैं आपको बताता हूँ स्टेप बाय स्टेप कि ये इलाज कैसे किया जा सकता है और उसके बाद बताऊंगा इसके फायदे क्या-क्या होते हैं। सो आखिर तक जरूर बने रहिएगा। और हाँ, अभी तक आपने चैनल को सब्सक्राइब अगर नहीं किया तो सब्सक्राइब कर लीजिए, बिकॉज ये इन्फॉर्मेशन, इस तरह की जानकारी आपको दुनिया में किसी चैनल पर और कहीं पर नहीं मिलेगी। इवन चैट जीपीटी भी ये नहीं बता पाएगा, क्योंकि चैट जीपीटी वही बताता है जो उसे फीड किया गया है। और जो मैं बता रहा हूँ आपको, 28 सालों के रिसर्च के बाद एक इलाज का तरीका आया है जो आपके जीवन, आपके जीवन को बदल सकता है और आपके जो भी पेशेंट्स है जो उम्मीद खो चुके हैं उन्हें एक नई उम्मीद दे सकता है। चलिए अब आगे बढ़ते हैं कि जीन एडिटिंग, चलो ओके एक्सपेरिमेंटल स्टेज में है। दूसरा क्या रास्ता है? दूसरा रास्ता है जेनेटिक रीप्रोग्रामिंग। अब आप कहेंगे सर अभी ये क्या बोला है जेनेटिक रीप्रोग्रामिंग? देखिए जीन एडिटिंग में फॉर एग्जांपल अगर हम ये एक जीन लेते हैं तो हम इस जीन को सपोज ये डॉर्मेंट जीन है, अभी ये एक्टिव जीन है, अब ये एक्टिव जीन को वापस अगर डॉर्मेंट किया जाए तो कोई भी बीमारी सॉल्व हो सकती है, क्योंकि जीन का एक्टिव होना ही बीमारी का कारण है और जीन डॉर्मेंट हो जाए तो बीमारी सो जाएगी। एग्जाम्पल, आप में, हम में, सभी में cancer के जीन है जो डॉर्मेंट है, ऑन्कोजीन से जो डॉर्मेंट है। किसी कारण से अगर ये एक्टिवेट हो जाए, जैसे ज्यादा कोई स्मोकिंग करता है, ज्यादा कोई स्ट्रेस लेता है, ज्यादा शराब पीता है, या फिर खाने पीने में बहुत ज्यादा टॉक्सिन चीजें ले रहा है, खान पान बहुत गड़बड़ है, तो फिर ये एक्टिव हो जाएगा और जब ये एक्टिव होगा तब cancer आएगा।
अब ये अगर आपको समझ गया तो आपको सिंपल टेक्निक बता रहा हूं मैं। देखिए, इसे एडिटिंग करने से बेहतर है इसका रीप्रोग्रामिंग कर दीजिए और इस साइंस को कहते हैं एपिजेनेटिक्स। अब एपिजेनेटिक्स क्या होता है? एपिजेनेटिक्स कहता है कि जीन एडिटिंग या फिर जीन के ऊपर काम करने के पीछे पड़िए ही मत, सिर्फ जेनेटिक एक्सप्रेशन को बदल दीजिए। यानी कि ये जीन, जीन तो रहेगा बॉडी में, इसका एक्सप्रेशन एक्टिव था, अब इसे डॉर्मेंट कर दीजिए, इसे कहते हैं जीन साइलेंसिंग। आप इसे चेक कर सकते हैं एपिजेनेटिक्स में। अब आप कहेंगे सर ये होता कैसे है, मतलब क्या सही में संभव है? जी ये संभव है। सारे रिसर्च कहते हैं कि जीन्स को इन्फ्लुएंस किया जा सकता है। अगर वो जीन और एपिजीन की बात करें तो और इसे सिंपल कर दूं मैं आपके लिए, अगर ये जीन है तो इसके ऊपर एक होता है एपी, एपी यानी ऊपर, यह है एपीजीन। तो आपको जीन पर काम नहीं करना है, आपको एपीजीन पर काम करना है। अब इसके आप कहेंगे सर इसका, इसके सबूत क्या है? चलिए बहुत सारे सबूत दे दूंगा आपको। देखिए, जीन कैन बी इन्फ्लुएंस्ड, आप कहेंगे gene can be physically influenced, मैं कहूंगा नहीं, gene can be functionally influenced. अब थोड़ा कॉम्प्लिकेशन हो रहा है तो मैं इसे सिंपल भाषा में समझा देता हूँ। देखिए, दो एम्प्लॉयज है एक कंपनी में और एक एम्प्लॉयज काम नहीं कर रहा। अब देखिए, एम्प्लॉय तो है और वो काम नहीं कर रहा है, तो एम्प्लॉय है बट उसके फंक्शंस एब्सेंट है। वैसे ही अगर जीन है और उसके फंक्शंस एब्सेंट है तो उसका असर शरीर पे दिखेगा ही नहीं। तो हमें जीन साइलेंसिंग में करना यह है, हमें जीन्स के एक्सप्रेशंस को साइलेंट करना है बिना जीन्स को एडिट किए। अब ये कैसे कर सकते हैं? एग्जाम्पल, साइकोजीनोमिक्स एक ऐसा साइंस है जो हमें बताता है कि माइंड के द्वारा हम जीन को साइलेंट कर सकते हैं। दूसरा, न्यूट्रीजीनोमिक्स एक ऐसा साइंस है जो कहता है कि हम डाइट के द्वारा जीन्स को इन्फ्लुएंस कर सकते हैं, जीन्स का एक्सप्रेशन बदल सकते हैं। तीसरा, सोशल जीनोमिक्स ये कहता है कि हमारे आजू बाजू के लोग अगर टॉक्सिक है, स्ट्रेसफुल है, तो वो भी हमारे जीन्स को निगेटिवली इंपैक्ट करते हैं और हमारे आजू बाजू के लोग, फ्रेंड्स, कंपनी, फैमिली अगर अच्छे हैं, पॉजिटिव है, तो वो भी हमारे जीन्स को पॉजिटिवली इंपैक्ट करते हैं। तो ये सोशल जीनोमिक्स। इसके बाद न्यूरोजेनोमिक्स। न्यूरोजेनोमिक्स मतलब अगर ब्रेन में कोई चीज पैटर्न फिक्स हो गया है तो ये धीरे धीरे हौले हौले आपके जीन्स को इन्फ्लुएंस करेगा और जीन्स पर एपिजेनेटिक प्रभाव डालेगा। अब आपने देखा काफी सारी चीजें बता दी, एक इंपॉर्टेंट चीज छूट गई, इनफैक्ट दो इंपॉर्टेंट चीज छूट गई, मेडिसिन। आप कहेंगे सर दवाई या जीन्स को कैसे इन्फ्लुएंस कर सकती है? मैं चलो एग्जांपल दे देता हूँ। आपको ये पता ही होगा कि प्रेगनेंसी में महिला को कहा जाता है कि जब आप प्रेग्नेंट हो तो कुछ तरह की दवाइयां नहीं खानी चाहिए। क्यों नहीं खानी चाहिए?
क्योंकि ये दवाइयाँ जीन्स में गड़बड़ कर सकती है और बच्चा एबनॉर्मल पैदा हो सकता है, या हार्ट में छेद के साथ पैदा हो सकता है, या ब्रेन डेवलपमेंट ही ना हो ऐसा भी हो सकता है। यानी कि आप देख रहे हैं कुछ दवाइयाँ जीन्स को प्रभावित करती है। अब आप कहेंगे सर जीन्स को प्रभावित तो करती है लेकिन निगेटिवली प्रभावित करती है। देखिए इंसान एक ऐसा प्राणी है जो दुनिया का सबसे अक्लमंद प्राणी है। तो आप ये सोचिए ना कि कोई दवाई अगर निगेटिव प्रभाव डाल सकती है तो कुछ ऐसी भी तो दवाई आएगी जो पॉजिटिव प्रभाव डाल सकती है। यस, you are right. और ऐसे ही पॉजिटिव प्रभाव डालने वाली दवाइयों पर हमने काम किया है, रिसर्च किया है और पता चला है कि जेनेटिकली टारगेटेड होम्योपैथिक मेडिसिन्स ये जेनेटिक एक्सप्रेशन को बदल सकती है। बहुत सारे केसेस है, बहुत सारे रिजल्ट्स है। चलिए एग्जाम्पल और आगे बढ़ाते हैं, ये कैसे रिजल्ट्स मिलते हैं। ऑटिज्म, एडीएचडी, जो कंजेनिटल एनोमलीज होती है यानी कि जो पैदाइशी जो डिफेक्ट्स होते हैं, ये सारे केसेस में बहुत अच्छे रिजल्ट्स मिलते हैं। अब आप कहेंगे सर सिर्फ मेडिसिन से मिल जाएंगे? जी नहीं, जीन्स को प्रभावित करने के बाकी तरीकों का भी इस्तेमाल करना पड़ेगा। एग्जाम्पल के तौर पर मैं एक आपको केस बता दूं। बैंगलोर में हम सेमिनार ले रहे थे और उसी सेमिनार में एक व्यक्ति है, उन्होंने कहा कि सर एक बहुत ही रेयर केस है। तो बहुत ही प्रतिष्ठित व्यक्ति थे और बहुत ही शांति से बैठे रहे, आखिर तक बैठे रहे और, और उसके बाद उन्होंने बहुत एक सिंपल में आके कहा कि सर आप जेनेटिक हेल्थ एक्सपर्ट हो, तो क्या आप जेनेटिक बीमारियों पर काम करते हो? मैंने कहा हाँ, हम काम करते हैं। तो उन्होंने पूछा कि आपने किस तरह के जेनेटिक बीमारियों पर काम किया है? मैंने कहा वैसे तो सारी क्रॉनिक डिसीजेज जेनेटिक होती है, लेकिन विशेष तौर पर क्रॉनिक डिसीज के अलावा भी हमने जो जेनेटिक लेबल की जाती है उन पर भी काम किया है। जैसे हमने ऑटिज्म पर काम किया, जैसे हमने एडीएचडी पर काम किया। तो उन्होंने फिर अगला सवाल मुझे पूछा कि सर कुछ ऑर्गन को डेवलप करने के लिए कुछ काम किया क्या? अब मेरा माथा ठनका कि कुछ तो शायद और गड़बड़ है। फिर भी मैंने बहुत ही सलीके से जवाब दिया कि देखिए यूटेरस डेवलप नहीं होता, ऐसे कुछ केसेस होते हैं जिसमें लड़की की उम्र बढ़ जाती है, लड़की ग्रो हो जाती है और यूटेरस छोटा ही रह जाता है, यूटेरस बच्चा ही रह जाता है। मतलब 20 साल की लड़की 8 साल का यूटेरस है, इसे कहते हैं हाइपोप्लास्टिक यूटेरस और अनडेवलप्ड यूटेरस। तो ऐसे 3 से 4 केसेस मुझे अच्छे से याद है आज भी। इन्हें कहा गया था कि आ, इस बच्ची, इस लड़की की कभी शादी मत करना, इससे कभी मेंसेस नहीं आएंगे और इससे प्रेगनेंसी कभी रहेगी नहीं। हमने उन केसेस पर काम किया और बाद में ये लड़कियों के यूट्रस डेवलप भी हुए, इसमें से मेंसेस भी आए और उसमें से प्रेगनेंसी भी रही। तो आप देख रहे हैं कि ये ऐसे ऑर्गन डेवलपमेंट का हमने पहले भी किया है। तो एक और केस मैंने उन्हें बताई कि एक लड़का था जिसे इंजुरी के कारण टेस्टिस एट्रोफी हो गया था, मतलब टेस्टिस सिकुड़ गया ऑलमोस्ट नहीं के बराबर, मतलब फील ही नहीं हो रहा था।
सोनोग्राफी किया तो ऑलमोस्ट गॉन, इतना एट्रोफी हो गया सीवियर। तो हमने मेडिसिन शुरू किया, हमने इलाज शुरू किया, हमने साइकोजेनोमिक्स, न्यूट्रोजेनोमिक्स सारे थेरेपीज लगाए और पता चला कि जीन्स को हम स्टिमुलेट कर पाए और वो टेस्टिस का साइज भी बढ़ने लगा और वापस वो टेस्टिस नॉर्मल आ गया। तो ऐसे बहुत सारे केसेस में काम करते हैं। तो अगर आप देखेंगे कि हाँ, organ अगर डेवलप किया जा सकता है तो क्या ब्रेन को स्टिमुलेट नहीं किया जा सकता? Autism, एडीएचडी, इनमें ब्रेन में प्रॉब्लम होता है या कुछ हाइपोक्सिक एन्सेफेलोपैथी जो होता है इसमें भी प्रॉब्लम होता है। तो कुछ ऐसी मेडिसिन है जो जेनेटिकली टारगेटेड मेडिसिन जो ब्रेन को स्टिमुलेट कर सकती है, जो न्यूरॉन्स को स्टिमुलेट कर सकती है और जो इन्हें रोकने वाले या इस डेवलपमेंट को रोकने वाले कारणों को भी स्टिमुलेट कर सकती है, और अगर कारण टॉक्सिन्स के रूप में है तो इन्हें एलिमिनेट कर सकती है और इनके इफेक्ट को न्यूट्रलाइज कर सकती है। अब आप कहेंगे सर मेडिसिन तो एक बताइए आपने, और क्या कारण हो सकता है? वैक्सीन्स। देखिए वैक्सीन एक तो नेशनल प्रोग्राम है, इसके अगेंस्ट बहुत ज़्यादा तो नहीं बोला जा सकता, लेकिन एक बात तो सच्ची है, कोविड में पता चल गया सबको कि वैक्सीन के भी साइड इफेक्ट्स होते हैं। अगर आप सर्च करेंगे कि Autism, एडीएचडी किसके साथ लिंक है, तो आपको वैक्सीन अपने आप नाम ऊपर आ जाएगा। आप एंटी वैक्सीनेशन ड्राइव सर्च कीजिए फेसबुक पर, उसके लिए बहुत सारी जानकारी आ जाएगी। तो बहुत सारी कॉन्ट्रावर्शियल जानकारी है, लेकिन ये ऑलमोस्ट लोग कंफर्म कर चुके हैं कि बचपन में लिया हुआ वैक्सीन भी Autism, एडीएचडी के जिम्मेदार है। और अगर आप कुछ therapies डिजाइन करते हैं या कुछ ऐसी दवाइयाँ डिजाइन करते हैं जो वैक्सीन के साइड इफेक्ट को न्यूट्रलाइज कर दे, तो आप वैक्सीन के साइड इफेक्ट को न्यूट्रलाइज करते हुए Autism, एडीएचडी और काफ़ी सारे ब्रेन डैमेज, लर्निंग डिसेबिलिटीज, इन सारी बीमारियों पर विजय पा सकते हो। तो अगर आप cancer की बात करें या आप Autism की बात करें या आप एडीएचडी की बात करें या डाउन सिंड्रोम की बात करें या brain damage, hypoxic brain damage की बात करें या दुनिया के किसी भी क्रॉनिक डिसीज की बात करें, अगर आप उम्मीद खो चुके हैं तो एक बात याद रखिए, एक इलाज है, जड़ से इलाज, जेनेटिक इलाज, जो आपने किया ही नहीं। अगर आप अपनी बीमारी से FREE होना चाहते हो, मुक्त होना चाहते हो, चलिए बहुत बड़ी बात ही नहीं करते, अगर आप अपनी बीमारी का सही इलाज करना चाहते हो तो जेनेटिक और epigenetic ilaaja एक बार तो करना ही होगा। इसके बिना बाकी क्या किया है आपने? बाकी आपने न्यूट्रिशन सप्लीमेंट्स लिए हैं, बाकी जैसे cancer में हम कीमोथेरेपी करते हैं, सेल्स को मारने की कोशिश करते हैं, क्या ये जरूरी है? जी हाँ, जरूरी है। हम ट्यूमर का ऑपरेशन करते हैं, क्या ये जरूरी है? हाँ जी जरूरी है। लेकिन क्या इससे बीमारी ठीक हो जाती है? ज्यादातर केसेस में हमने देखा है cancer बार बार आता है। डायबिटीज कभी जाता ही नहीं है, गया तो भी बार बार आता है। थायराइड अगेन जाता नहीं है, ये भी बार बार आता है। Autism, एडीएचडी ये भी जाते नहीं है, ये भी बने रहते हैं। क्योंकि Autism, एडीएचडी अगर हम स्पेसिफिकली बात करें, इसका इलाज ही नहीं है।
तो आप इलाज अगर आपके पास नहीं है तो आप दूसरी चीजें देखिए। तो हमने ये डेवलप किया है साढ़े चार लाख पेशेंट्स को देखने के बाद और उ-, उस पर रिसर्च करने के बाद और होम्योपैथी का बहुत गहन अभ्यास, उसके साथ ही साइकोलॉजी का गहन अभ्यास, उसके साथ ही जेनेटिक्स और एपिजेनेटिक्स का डीप स्टडी करने के बाद निष्कर्ष ये निकला है कि अगर हम ब्रेन को स्टिमुलेट करें, न्यूरॉन को स्टिमुलेट करें, वैक्सीनेशन के साइड इफेक्ट को न्यूट्रलाइज करें और मेडिसिन के साइड इफेक्ट को न्यूट्रलाइज करें तो डेफिनेटली रिजल्ट्स मिल सकते हैं। तो आपको ये वीडियो कैसा लगा जरूर बताइएगा। बहुत सारे लोग जो उम्मीद खो चुके हैं, क्या ये उनके लिए एक नई उम्मीद की किरण नहीं है? हम ऑल ओवर वर्ल्ड के लोगों को हेल्प कर रहे हैं, पूरे भारत से लीड्स आते हैं, पूरे भारत से लोग रिक्वेस्ट करते हैं कि सर प्लीज किडनी फेलियर में हेल्प कीजिए, लीवर फेलियर में हेल्प कीजिए, cancer में हेल्प कीजिए, ऑटिज्म, एडीएचडी, और हम इन सभी बीमारियों में हेल्प कर रहे हैं। एक और चीज जो इंपॉर्टेंट है, जो छूट गई है, जो मैं बहुत स्ट्रेस देकर एक बताना चाहूंगा। देखिए, वैक्सीन्स के साथ साथ और मेडिसिन के साथ साथ कुछ टॉक्सिन्स बॉडी में जाते हैं, केमिकल टॉक्सिन्स। अब जब केमिकल टॉक्सिन्स बॉडी में जाएंगे, इसमें सबसे बड़ा रोल होता है हेवी मेटल्स का। Heavy metals like mercury and then chromium और कुछ ऐसे जो प्रिजर्वेटिव्स होते हैं, ये बहुत खतरनाक होते हैं, डेंजरस होते हैं और बच्चे के शरीर में हर वैक्सीन के शॉट के साथ ये सारे के सारे जाते हैं। अब जब ये बॉडी में रहेंगे तो ये अपना काम करेंगे और ये अपना काम करते हैं ऑटिज्म, एडीएचडी, कैंसर्स और किडनी फेलियर जैसी बीमारियां तैयार करने में। अब आपको डिसाइड करना है क्या वैक्सीन और गोलियां ही स्मार्ट बनेंगी या हम भी स्मार्ट बनेंगे। आजकल हम देखते हैं हमारे फोन तो स्मार्ट होते जा रहे हैं और हम देखते हैं कि वही एक ही इलाज हम करते हैं, वो इलाज करते हैं जिसमें बताया जाता है पहले दिन कि इस बीमारी का हमारे पास इलाज नहीं है और वही जगह हम पूरे जीवन भर इलाज करते हैं। तो अब जमाना बदल गया है, हमें थोड़ा सा मैच्योर होना पड़ेगा, हमें थोड़ा समझदार होना पड़ेगा और हमें देखना होगा क्या अलग इलाज मौजूद है। और जेनेटिक epigenetic ilaaja एक नई उम्मीद है, ज़्यादा से ज़्यादा लोगों तक इसे पहुंचाइए। और मुझे पता है कि इस पर काफ़ी सारे सवाल भी आए होंगे, आपको कुछ डाउट्स भी आए होंगे, ज़रूर स्टडी कीजिएगा, एपिजेनेटिक्स को स्टडी कीजिएगा, जेनेटिक रीप्रोग्रामिंग को स्टडी कीजिएगा, न्यूरोप्लास्टिसिटी को भी आप स्टडी कर सकते हैं। और ये सारे स्टडीज अगर आप नहीं कर पाए, आप चाहते हैं हम किसी खास इस पर वीडियो बनाएं तो ज़रूर लिखिएगा, हम वीडियो भी ज़रूर बनाएंगे। बस एक रिक्वेस्ट है, उम्मीद करता हूँ कि आपने आखिर तक इस वीडियो को देखा ही होगा और ज़्यादा से ज़्यादा लोगों तक इसे शेयर किया ही होगा, क्योंकि बहुत लोग नाउम्मीद होकर बैठे हैं। क्या पता आपका एक शेयर सारे ग्रुप में किया हुआ किसी की उम्मीद को जगा दे और किसी को एक नई जिंदगी दे दे। Thank you, bye bye, take care.